मैं राहुल कुमार, स्वागत है आपका VARANYAM Education के इस यूट्यूब चैनल में। और इस वीडियो में हम आपको एम एस एक्सेल का बेसिक से लेकर के शुरू करेंगे और बेसिक से लेकर के एडवांस लेवल तक। एडवांस लेवल के कहने का मतलब यह है कि जितना CPT में ज़रूरत होता उतना लेवल तक आपको हम ले चलेंगे। जी हाँ, ये जो हमारा वीडियो चल रहा है ये एक सीरीज़ है जो patna high court assistant को लेकर के ये बनाया जा रहा है, ठीक है। ये हमारा जो सीरीज़ है, इससे पहले हम आपको तीन चार वीडियो है जिसमें चार वीडियो के अंतर्गत एम एस वर्ड के कुछ चैप्टर हम कंप्लीट किए, जिसमें बेसिक से लेकर के पेज लेआउट तक का जितने भी ऑप्शन होता है उसके बारे में बताएं और उससे रिलेटेड कुछ प्रोजेक्ट भी आपको हम बताएं कि किस तरीके से काम करना है। सेम वैसा ही एम एस एक्सेल के अंदर भी होता है और एम एस एक्सेल में भी बेसिक से लेकर के एडवांस लेवल तक इसमें काम करना होता है। एडवांस कहने का जब भी हम इसमें एडवांस बोले तो इसका मतलब यह है कि CPT का एक अंतिम पड़ाव तक आपको चीज़ें को बताया जाएगा। अब अंतिम पड़ाव क्या होता है ये आपको हम बता देते हैं कि जैसे एक हर एक सिलेबस का एक की मतलब जितने भी सॉफ्टवेयर है, जैसे एम एस वर्ड का एक सॉफ्टवेयर का टेस्ट आपको ले रहा है, एक्सेल का ले रहा है, पावर पॉइंट का ले रहा है, तो उसका एक अपना सिलेबस होता है जिसमें कि आपको एम एस वर्ड में हम बताए थे कि क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती है। उसी तरह से एक्सेल में भी कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में आपको जानना बेहद ज़रूरी है। जैसे क्या क्या चीज़ें आप एक एक कर करके पॉइंट आउट कीजिएगा। सबसे पहले एम एस एक्सेल के फाइल को क्रिएट करना और सेव करने आपको आना चाहिए, जैसे कि हम आपको पॉइंट को पढ़ पढ़ के आपको बता रहे हैं। दूसरा, आपको डाटा एंट्री करने आना चाहिए। अब डाटा एंट्री अगर आप नहीं समझते तो आपको बताते हैं। जैसे आप किसी भी चीज़ का इन्फॉर्मेशन जो है उसको आपको लिखने आना चाहिए। जैसे सपोज कीजिए कि हमारा ये कोचिंग है और आप आते हैं एडमिशन लेने के लिए, तो आपका जो एंट्री हम करेंगे that's called data entry. मतलब आपका जो नाम पूछेंगे, आपके पिताजी का नाम, आपका एड्रेस, तो वो तमाम तरह के जो इन्फॉर्मेशन हम एंट्री करके रखेंगे वो दो तरह के एंट्री होते हैं। चाहे तो अगर हम कोई कॉपी या डायरी में मेंटेन करके रखें या फिर सॉफ्टवेयर पे यानी कि एक्सेल में एंट्री करें, तो डाटा एंट्री करने आपको आना चाहिए कि किस तरह से एंट्री किया जाता है। दूसरा कि अगर किसी भी तरह का एंट्री आप करते हैं या फिर किए हैं तो उसे एडिट करना, मॉडिफाई करने आपको आना चाहिए और फॉर्मेटिंग करने आना चाहिए। फॉर्मेटिंग अगर नहीं जानते तो इसके बारे में हम थोड़ा सा क्लिप में समझाते हैं कि फॉर्मेटिंग उसी उस चीज़ को कहा जाता है जिसे अपने अकॉर्डिंग या फिर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग उसे सजाना होता है या फिर कह लीजिए एक नया स्ट्रक्चर देना होता है, जैसे कि फॉन्ट साइज़ के माध्यम से या कलर के माध्यम से या और भी तमाम तरह तरह की चीज़ें के माध्यम से आपको करना होगा। इसके अलावा आपको फॉर्मेटिंग सेल भी आना चाहिए, कॉपी पेस्ट आपको करने आना चाहिए। किसी भी सेल का यानी कि जो सेल होता है ना एक्सेल में जो बॉक्स बना हुआ होता है उसको सेल कहते हैं, तो उसमें रो और कॉलम इंक्लूड होते हैं, तो उसके आपको मॉडिफाई करने आना चाहिए कि यानी कि अगर ज़रूरत पड़ने पर कॉलम के साइज़ बड़ा करना, कॉलम के साइज़ को छोटा करना, रो के हाइट को बढ़ाना या घटाना, या फिर कर लीजिए कि ज़रूरत के या फिर कंटेंट के आधार पर उसे एडजस्ट करना, ये आपको प्रॉपर ढंग से आपको पता होना चाहिए। और ये अगर आपको इतना सब चीज़ आता है तभी आप आगे काम कर सकते हैं। इसके अलावा आप जो भी चीज़ें बनाए हैं उसके ग्राफ या फिर कर लीजिए चार्ट बनाने आना चाहिए, उसे प्रिंट करने आना चाहिए आना चाहिए आपको। साथ ही यह भी ज़रूरी है कि जो भी आप डाटा बना रहे हैं तो वो उसे आपको पीडीएफ में कन्वर्ट करने आता है या नहीं आता है, मेल करने आता है कि नहीं आता, प्रिंट करने आता है कि नहीं आता, इन तमाम तरह तरह की चीज़ों को आपको सीखना होता है। ये हुए सीखने के बाद अब इन सभी की चीज़ें के साथ साथ जो काम करता है वो एम एस एक्सेल का बेसिक से लेकर के पेज लेआउट तक का जो एक एक फंक्शन है वो आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि जितने भी अभी हम आपको वर्क बताए, जितने भी काम आपको बताए, जितने भी आपको प्रोजेक्ट बताएंगे, वो सब इन सभी चीज़ों से मिल करके बनेगा। और साथ में इसमें एक जो बेसिक चीज़ें जो है, बेसिक से लेकर के एडवांस, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, वो आपको बारे में अभी तक हम नहीं बोले हैं, वो है एक्सेल का फार्मूला। एक्सेल का फार्मूला जो होता है, जैसे कि sum, maximum, minimum, average, if, pass fail कर सकते हैं, गुड बैड कर सकते हैं, मेजर माइनर का कर सकते हैं, कई तरह तरह के फार्मूला जो होता है वो आपको पता होना चाहिए। तो इस वीडियो में आप अभी जो अभी चीज़ें सीखे, ये जो चीज़ें आप हमसे समझे, ये एम एस एक्सेल का एक इंट्रोडक्शन है, जिन चीज़ों को आपको पढ़ना होना था, मतलब पढ़ना ही होता है, ठीक है। अब देखिए क्या होता है कि CPT पूरे मतलब कहीं भी आप रह रहे हैं तो कहीं ना कहीं ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं ना कहीं चल ही रहा है, आप कहीं ना कहीं ज़रूर ज्वाइन करेंगे। लेकिन आपको एक बात बता देते हैं, CPT का एग्जैक्ट मतलब जो होता है वो बहुत कम लोग को पता होता है। आप इस बात को कभी हो सकता है आपके साथ ऐसा हुआ होगा कि कहीं आप CPT पढ़ने गए और आपको डीसीए का चैप्टर या फिर पूरा एमएस ऑफिस पढ़ाया जा रहा हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। CPT एक बहुत ही सटीक चीज़ें होती हैं जिसमें कि आपको उतना ही चीज़ें पढ़ाना है जितना एग्ज़ाम में आए या फिर एग्ज़ाम से रिलेट करे, ठीक है। क्योंकि आपको तीस ही मिनट के अंदर M S Word, Excel, PowerPoint और इंटरनेट पे काम करके सबमिट करना होगा। और इन तमाम तमाम तरह की चीज़ों के लिए आपको वही चीज़ें आपको मतलब कह लीजिए कि आपको चाहिए जिन चीज़ों को आपको एग्ज़ाम में ज़रूरी है। तो उसके लिए हम अपना एक ऑनलाइन बैच भी लाए हैं जो कि आपको एप्लीकेशन पे आपको मिल जाएगा। तो उसके लिए आप हमारा जो आ, मतलब नंबर आपको डिस्प्ले पे दिख रहा है उस पर आप कांटेक्ट करके आपसे जुड़ सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग बाहर रहते हैं, पटना में नहीं हैं तो बाहर रहते हैं, तो वो चाहते हैं कि एक मतलब परचेस कोर्स करने के लिए, तो उसके लिए हम यहाँ पर से एक क्लास शुरू किए। इसमें बेनिफिट क्या है कि जैसे आप यूट्यूब पे अभी देख रहे हैं हमको, तो इसमें आपको प्रोजेक्ट नहीं मिल पा रहा है या फिर आप जो बना रहे हैं उसका हम क्वेश्चन को चेक नहीं कर पा रहे, चेक करने के बाद आपसे बात नहीं कर पा रहे, आपको हम चीज़ें दे नहीं पा रहे जो चीज़ें आपको चाहिए। तो वो आ, मतलब ये जो अगर आप परचेज बैच लेंगे तो उसमें ये सब चीज़ें इंक्लूड रहेगा। और अगर आप ऑफलाइन बैच लेते हैं, जैसे अगर यहाँ पे कोचिंग में आते हैं, तब तो फिर किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। और ऑनलाइन जो हमसे बैच परचेज करेंगे उसमें एक बेनिफिट ये भी है कि जैसे अगर मान लीजिए कोई भी अगर आप मान लीजिए जैसे आप बैच परचेज किए और आप एग्ज़ाम है सत्रह या अठारह को है, तो उसे आप कोशिश आपको करेंगे कि चार पाँच दिन पहले आप पटना आइए और यहाँ पे कोचिंग में, हमारे कोचिंग में आप बैठ करके सभी स्टूडेंट के साथ टेस्ट दीजिए। आप अपना क्वेश्चन जो था वो पूछिए, सामने से पूछिए, सामने से चीज़ें आपको सॉल्व करेंगे। तो इन तमाम तरह के चीज़ों पे आपको काम किया जाएगा। लेकिन अगर आप यूट्यूब पे पढ़ते हैं, यूट्यूब पे आपका कंटेंट ऐसा नहीं कि हम रोक देंगे, ऐसा मत सोचिएगा, आपको कंटेंट यूट्यूब पे भी मिलेगा, लेकिन इन सभी चीज़ों को आपको फैसिलिटी नहीं मिलेगा। आप चीज़ें यहाँ करके आप हमसे पूछ नहीं पाएंगे। तो अगर आपका पीटी निकला है, मेंस निकला है, आप CPT ही बचा हुआ है, तो बहुत ज़्यादा आपको इसमें फ़ीस नहीं है ऑनलाइन वाले में। तो आप ज़रूर एक बार कांटेक्ट करके देखिए, हमसे मिल के देखिए, हमसे बात करके देखिए, आपको एक बहुत अच्छा प्रेफरेंस आपको मिलेगा, बहुत अच्छा हेल्प मिलेगा, इसका हम गारंटी देते हैं। और रहा अगर ये यूट्यूब का वीडियो के बाद तो ये रुकेगा नहीं। चलिए आज के क्लासेस जो है यहाँ पे समाप्त करते हैं। कल हम एक्सेल का जो भी सिलेबस हम आपको बताए हैं उस सिलेबस से हम शुरू करेंगे। बंद हो गया।